Photography basics में हम सबसे पहले बात करेंगे शटर की और शटर स्पीड की। जब भी आपने किसी को तस्वीर खींचते हुए देखा हो, सुना हो, तो आपको एक क्लिक की आवाज़ आती है। अभी मैं आपको सुनाता हूँ वो क्लिक किस तरह का साउंड करता है। ये दो तस्वीरें खींच गई, लेकिन आपको समझ में आ गया होगा कि शटर की साउंड क्या होता है। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसका काम क्या होता है। शटर बेसिकली आम अल्फाज में बोलूँ तो एक पर्दा है जो सेंसर के सामने आता है और हट जाता है, और इसका ताल्लुक लाइट से। Photography में हर चीज़ का ताल्लुक कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली लाइट से होता है। Photography is all about light. तो शटर का काम ये है कि सेंसर कितनी देर तक इमेज रिकॉर्ड करेगा और उसके सामने शटर आ जाएगा तो वो एक तस्वीर आपको मिल जाएगी। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर आप एक सेकंड की शटर स्पीड रखते हैं, अब हम थोड़ी शटर स्पीड की बात कर रहे हैं, अगर आप एक सेकंड की शटर स्पीड रखते हैं तो उसका मतलब ये है कि एक सेकंड तक कैमरे में जितनी भी लाइट आएगी वो रिकॉर्ड करेगा, उसके बाद शटर सामने आया और पिक्चर बन गई। इसी तरह अगर वन अपॉन फोर थाउजेंड की स्पीड होती है, वन अपॉन एट थाउजेंड की स्पीड होती है, वो बहुत फास्ट शटर स्पीड है। कैमरा सिर्फ उतनी देर के लिए रिकॉर्ड करेगा, सेंसर पे जो भी डाटा होगा, और फिर शटर सामने आ जाएगा और आपको तस्वीर मिल जाएगी। तो इसका एक्सपोजर से क्या ताल्लुक है और एक्सपोजर का मतलब क्या है? एक्सपोजर का मतलब ये है कि आप पिक्चर को एक्सपोज कैसे करते हैं। एक्सपोज का मतलब लाइट उस पर कैसे अफेक्ट होगी, कितनी लाइट होगी, वो तस्वीर कितनी डार्क होगी, कितनी उसमें हाईलाइट होगी, कितने शेडो होंगे। तस्वीर में ओवरऑल लाइट कंट्रोल करने को आप एक्सपोजर कहते हैं। आप वो एक्सटर्नल लाइट से कर सकते हैं, लेकिन बाहर अगर आप तस्वीर खींच रहे हैं तो आपके पास एक्सटर्नल लाइट तो है नहीं, तो you control that light through shutter speed. That is one aspect of exposure triangle, जिसके बारे में हम अभी बात कर रहे हैं। थोड़ी और बात करेंगे शटर स्पीड के बारे में, then we'll move on to the other two sides of exposure triangle. Shutter speed is a very simple concept कि शटर खुलेगा और लाइट सेंसर को कितनी देर तक के लिए हिट करेगी और फिर शटर बंद हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर एक कमरा है और कमरे में फुल अंधेरा है और हर जगह सामान बिखरा हुआ है, छोटी छोटी चीज़ें हैं, पिन्स रखी हुई हैं और बहुत सारी चीज़ें रखी हुई हैं, आप हाफ अ सेकेंड के लिए पर्दा खोलते बंद कर देते हैं तो आपको थोड़ी चीज़ें नज़र आ जाएंगी, लेकिन कुछ ज़्यादा डिटेल में नज़र नहीं आएगा। उसके मुकाबले में अगर आप पंद्रह मिनट के लिए पर्दा खोलते हैं तो आप एक एक चीज़ देख सकते हैं आराम से, कौन सी चीज़ कहाँ है, और फिर बंद करेंगे। So this is how you control light. जहाँ भी मैं लाइट को कंट्रोल करने की बात करूँ तो उसका जो लफ्ज़ मैं यूज़ करूँगा वो है एक्सपोजर, कि लाइट किस तरह कंट्रोल कर रहे हैं आप, how are you exposing the image.
तो फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आप एक तस्वीर सूरज की रोशनी में खींच रहे हैं, हर तरफ रोशनी है, तो आप शटर स्पीड तेज़ रख सकते हैं, क्योंकि अगर थोड़ी सी देर के लिए भी शटर खुलता है तो बाहर इतनी लाइट है कि वो थोड़ी सी देर भी काफ़ी है हर चीज़ कैप्चर करने के लिए। लेकिन अगर आप रात में तस्वीर खींच रहे हैं और कोई ऐसी लाइट सोर्स नहीं है तो आपको शटर को ज़्यादा देर तक के लिए खोलना पड़ेगा। So this is the basic concept of shutter speed. ये है एक फ़ायदा। Exposure Triangle में जितनी भी चीज़ें हैं उनका एक फ़ायदा है, एक नुकसान है। शटर स्पीड जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं उसका भी एक फ़ायदा है जो मैंने आपको बता दिया कि अगर लाइट कम है तो शटर को आप ज़्यादा देर तक के लिए खोल सकते हैं। उसका एक नुकसान भी है, उसके बारे में हम बात करते हैं, लेकिन पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि शटर स्पीड मेजर कैसे होती है। जिस तरह हर चीज़ का एक मेजरमेंट स्केल होता है, इस तरह शटर स्पीड सेकंड्स में मेजर की जाती है। अगर नंबर लिखा हुआ है, सिर्फ आप कोई भी कैमरा यूज़ कर रहे हैं, सिर्फ नंबर लिखा हुआ है वन टू सेवन एट टेन, तो that is seconds. इतने सेकंड के लिए शटर खुलेगा और लाइट हिट करेगी सेंसर को। लेकिन अगर बहुत लाइट है, आप तेज़ शटर स्पीड रखना चाहते हैं कि शटर फ़ौरन खुले बंद हो जाए, तो फिर वो वन अपॉन फ्रैक्शन में बात होती है कि वन अपॉन टू है तो half a second, one upon four है तो क्वार्टर ऑफ अ सेकेंड। इस तरह one upon ten, one upon twenty, one upon four thousand, one upon eight thousand, जितने टाइम के लिए भी आपको शटर खोलना है। तो ये था मेजरमेंट ऑफ शटर स्पीड। अभी तक मैंने आपको ये बताया कि शटर क्या होता है, शटर स्पीड क्या होती है, उसको यूज़ किस तरह किया जाता है, उसका मेजरमेंट स्केल क्या होता है। अब मैं आपको ये बताऊंगा कि उसका नुकसान क्या होता है। उसका नुकसान ये है कि अगर आगे पीछे कम लाइट है और आपने ये फ़ैसला कर लिया है कि आप शटर स्पीड थोड़ी ज़्यादा रखेंगे, आप एक सेकंड या दो सेकंड के लिए आप शटर खोलेंगे और सेंसर पे लाइट हिट करेगी, तो ये दो सेकंड के लिए आपका कैमरा हिल नहीं सकता, क्योंकि वो दो सेकंड के लिए इमेज रिकॉर्ड कर रहा है। और अगर इस दो सेकंड के बीच में आपका कैमरा हिलता है तो फिर इमेज वॉबली आएगी, क्योंकि एक माइक्रो सेकंड के लिए वो ये इमेज रिकॉर्ड कर रहा है, फिर एक माइक्रो सेकंड के लिए वो ये कर रहा है, फिर एक माइक्रो सेकंड के लिए ये कर रहा है। इस तरह जब तक दो सेकंड पूरा होंगे तो इमेज आपकी बहुत ब्लरी सी, वॉबली सी आएगी। तो ये है इसका एक नुकसान कि अगर आपको कम लाइट में सही तस्वीर चाहिए, फोकस में भी हो, शार्प भी हो, तो या तो आप ट्राईपॉड पे लेंगे या तो आपके हाथ इतने स्टेडी हों कि वो हिले नहीं। वो शटर स्पीड आपको कंट्रोल करनी पड़ेगी। It's trial and error. एक बेसिक रूल है जो मैं आपको बता देता हूँ, ये कोई रूल नहीं है, it's sort of a guideline. आपको लेंस की फोकल लेंथ क्या होती है वो मैं समझाऊंगा थोड़ी देर में, लेकिन ये रूल आप शटर स्पीड के लिए लिख लें, it will really help you out. जब आपको लेंस समझ में आ जाएगी तो ये रूल भी आपको समझ में आ जाएगा, लेकिन आप अभी इसको लिख लें।
जितनी आपकी फोकल लेंथ होती है, लेंस की फोकल लेंथ होती है, वो क्या है अभी उसके बारे में बात करेंगे, लेकिन अभी आप ये लिख लें, जितनी भी लेंस की फोकल लेंथ होती है, this lens is 24 mm, इस तरह 35 हो सकती है, 50 हो, जो भी आपकी फोकल लेंथ है, आपकी शटर स्पीड उससे तेज़ होनी चाहिए अगर आप हैंड हेल्ड Photography कर रहे हैं। For example if this is a 24 mm lens, तो मैं शटर स्पीड कभी भी वन अपॉन ट्वेंटी फाइव से स्लो नहीं जाने दूंगा, वरना वो ब्लर होना शुरू हो जाएगी। तो whenever I am clicking pictures with this lens, the lowest I go is one upon twenty five. उससे स्लो जाता हूँ तो या तो मैंने हाथ अपने अंदर दबाए हुए हैं, या तो किसी दीवार पे मैंने रखा हुआ है, या किसी मैंने बैलेंस किया हुआ है। So this is a rule that you should keep in mind कि आपकी फोकल लेंथ से पीछे आपकी शटर स्पीड नहीं जानी चाहिए।